नमस्कार, पेश है News Raftaar से। Janta Dal United के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व केंद्रीय मंत्री rcp Singh की मुश्किलें बढ़ गई हैं क्योंकि JDU ने rcp Singh को उनके और उनके परिवार के नाम पर साल 2013 से 2022 के बीच पंजीकृत अचल संपत्तियों में विसंगतियों को लेकर नोटिस जारी किया है। पार्टी ने उनसे जल्द से जल्द जवाब देने को भी कहा है। JDU संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने कहा है कि पार्टी को उनके बारे में कुछ जानकारी मिली जो प्रथम दृष्टया से भ्रष्टाचार का मामला लग रहा है। अब पार्टी उनका पक्ष जानना चाहती है, उसके हिसाब से आगे कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि हम भ्रष्टाचार के मामले में जीरो टॉलरेंस की नीति पर चलते हैं। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि rcp Singh जिस तरीके का व्यवहार कर रहे हैं उसको देखकर लगता है कि उन्होंने मान लिया है कि वे पार्टी में नहीं हैं। हम आपको बता दें कि JDU ने rcp Singh को पिछले महीने राज्यसभा चुनाव के दौरान दोबारा उम्मीदवार नहीं बनाया था, जिसके चलते उन्हें मोदी मंत्रिमंडल से इस्तीफा देना पड़ा था। उत्तर प्रदेश के घोसी से बसपा सांसद अतुल राय को वाराणसी की एमपी एमएलए अदालत ने शनिवार को बाइज्जत बरी कर दिया। अतुल राय के खिलाफ दुष्कर्म, फर्जीवाड़ा, धमकी देने और IT अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज था और वह फिलहाल इलाहाबाद की नैनी जेल में है। सांसद के अधिवक्ता अनुज यादव ने बताया कि विशेष न्यायाधीश एमपी एमएलए सियाराम चौरसिया ने सांसद अतुल राय को उनके खिलाफ दर्ज सभी मामलों से बाइज्जत बरी कर दिया है। अनुज यादव ने बताया कि अदालत ने पीड़िता के बयान को विश्वसनीय नहीं माना और उसकी ओर से साक्ष्य नहीं दिया जा सका और घटना साबित नहीं हो सकी। गौरतलब है कि वाराणसी की निवासी और कॉलेज की पूर्व छात्रा ने 1 मई 2019 को अतुल राय पर दुष्कर्म सहित अन्य मामलों में मुकदमा दर्ज कराया था। पीड़िता ने तहरीर में लिखा था कि अतुल राय ने उसे अपने चितईपुर स्थित फ्लैट में ले जाकर दुष्कर्म करने के साथ ही उसकी फोटो और वीडियो बना लिए, जिसके बाद वीडियो वायरल करने की धमकी देकर दुष्कर्म करने लगे। सांसद ने 22 जून 2019 को अदालत में आत्मसमर्पण कर दिया था। तब से वह प्रयागराज के नैनी जेल में बंद है। इसी बीच 16 अगस्त 2021 को उच्चतम न्यायालय के सामने पीड़िता और उसके मित्र और मुकदमे के गवाह सत्यम राय ने फेसबुक लाइव पर आत्मदाह कर लिया था। बाद में इलाज के दौरान दोनों ने दम तोड़ दिया था। भारत का अगला उपराष्ट्रपति चुनने के लिए शनिवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी, कई केंद्रीय मंत्रियों और विभिन्न दलों के सांसदों ने मतदान किया। प्रधानमंत्री मोदी सबसे पहले वोट डालने वाले सांसदों में शामिल रहे। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह व्हील चेयर पर संसद भवन पहुंचे थे और उपराष्ट्रपति चुनाव में अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। डॉक्टर मनमोहन सिंह ने पिछले महीने राष्ट्रपति चुनाव में भी व्हील चेयर से संसद भवन पहुंचकर वोट डाला था। जम्मू कश्मीर के उधमपुर जिले में शनिवार सुबह एक मिनी बस के सड़क से फिसलकर खाई में गिरने से 18 लोग घायल हो गए। अधिकारियों ने बताया कि बस में सवार व्यक्तियों में ज्यादातर छात्र थे। उन्होंने बताया कि ये मिनी बस बरमीन से उधमपुर की ओर जा रही थी और तभी अचानक चालक ने वाहन पर से नियंत्रण खो दिया और बस घोरडी गांव के पास खाई में गिर गई। अधिकारियों ने बताया कि तुरंत बचाव अभियान शुरू किया गया और 11 विद्यार्थियों सहित 18 घायलों को इलाज के लिए उधमपुर जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया। उन्होंने बताया कि कई घायलों की हालत गंभीर है।
Delhi Police ने Congress के विरोध प्रदर्शन के सिलसिले में तुगलक रोड पुलिस थाने में एक मामला दर्ज किया है। उल्लेखनीय है कि विपक्षी दल Congress ने महंगाई, बेरोजगारी और आवश्यक वस्तुओं पर जीएसटी में बढ़ोतरी के खिलाफ शुक्रवार को देशव्यापी विरोध का आह्वान किया था। पुलिस उपायुक्त नई दिल्ली अमृता गुगुलोथ ने बताया कि भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ छियासी यानी लोक सेवक को सार्वजनिक कार्यों के निर्वहन से रोकना, एक सौ अट्ठासी यानी लोक सेवक के विधिवत आदेश की अवज्ञा, 332 यानी लोक सेवक को उसका काम करने से रोकने के लिए जानबूझकर चोट पहुंचाना और 34 यानी साझा इरादा के तहत तुगलक रोड पुलिस थाने में मामला दर्ज किया गया है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री basavraj बोम्मई ने शनिवार को कहा कि वह कोविड 19 से संक्रमित हो गए हैं और उनमें हल्के लक्षण उभरे हैं। बोम्मई ने नई दिल्ली का अपना दौरा भी रद्द कर दिया है। बोम्मई ने कहा कि वह घर पर पृथकवास में रह रहे हैं। उन्होंने ट्वीट किया, मैं कोविड 19 से संक्रमित पाया गया हूं और मुझमें हल्के लक्षण हैं। मैंने खुद को घर में पृथक कर लिया है। पिछले कुछ दिनों में मेरे संपर्क में आए लोग कृपया खुद को पृथक कर लें और कोविड नाइन्टीन जाँच कराएं। दिल्ली का मेरा दौरा रद्द कर दिया गया है। शिवसेना नेता संजय राउत की पत्नी Varsha Raut धन शोधन के एक मामले में शनिवार को मुंबई में प्रवर्तन निदेशालय के समक्ष पेश हुई। धन शोधन का यह मामला एक चौल के पुनर्विकास में कथित अनियमितताओं और उससे संबंधित लेन देन से जुड़ा है। ईडी ने इस मामले में संजय राउत को गिरफ्तार किया है। केंद्रीय एजेंसी ने इस सप्ताह की शुरुआत में Varsha Raut को समन भेजे थे। इसके बाद वह शनिवार सुबह दस बजकर चालीस मिनट पर दक्षिण मुंबई में बलार्ड एस्टेट स्थित ईडी के कार्यालय पहुंची। उल्लेखनीय है कि केंद्रीय एजेंसी मुंबई के गोरेगांव इलाके में पात्रा चौल के पुनर्विकास से जुड़े एक हज़ार चौंतीस करोड़ रुपए के जमीन घोटाले की जांच कर रही है। ईडी ने इस मामले में राज्यसभा सदस्य संजय राउत को एक अगस्त को गिरफ्तार किया था। अमेरिका के पूर्वी तटीय इलाकों में बारिश और तूफान के कारण करीब 1400 उड़ानें रद्द कर दी गई हैं। इसके चलते हजारों यात्रियों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। विमानन कंपनी फ्लाइट अवेयर के अनुसार करीब 1400 उड़ानों के रद्द होने के अलावा अन्य तिरसठ सौ उड़ानें देरी से चलीं। अगस्त में लगातार दूसरे दिन इतनी बड़ी संख्या में उड़ानें रद्द की गई हैं। न्यूयॉर्क शहर के तीन प्रमुख हवाई अड्डों के अलावा वाशिंगटन डीसी के बाहर रीगन राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सबसे अधिक उड़ानों को रद्द किया गया। अमेरिकन एयरलाइन की करीब 250 उड़ानें रद्द की गईं। वहीं अमेरिकन ईगल, डेल्टा कनेक्शन और यूनाइटेड एक्सप्रेस के लिए छोटे विमान उड़ाने वाली कंपनी रिपब्लिक एयरवेज ने भी अपनी करीब 25% उड़ानों को रद्द कर दिया। संघीय विमानन प्रशासन के मुताबिक New York, Boston, Washington DC, Philadelphia, Baltimore और डेनवर में भारी बारिश और तूफान के कारण उड़ानों को रद्द करना पड़ा है। प्रियंका गोस्वामी ने शनिवार को राष्ट्रमंडल खेलों की 10,000 मीटर पैदल चाल स्पर्धा में रजत पदक जीता। उन्होंने पैदल चाल में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनकर नया इतिहास रचा। गोस्वामी ने व्यक्तिगत सर्वश्रेष्ठ समय के साथ ऑस्ट्रेलिया की जेमिमा मोटांग के बाद दूसरा स्थान हासिल किया। कीनिया की एमिली वामोसी नगी ने कांस्य पदक जीता। सार्वजनिक क्षेत्र के ऋणदाता भारतीय स्टेट बैंक का चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में एकल आधार पर शुद्ध लाभ सात फीसदी कम होकर छह हजार अड़सठ करोड़ रुपए रहा है। आय घटने से बैंक का लाभ भी कम हुआ है। एसबीआई ने शनिवार को शेयर बाजारों को दी गई जानकारी में कहा कि एक साल पहले की अप्रैल जून तिमाही में उसे छह हजार पाँच सौ चार करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ हुआ था।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।